तो India वर्सेस वेस्ट इंडीज का पहला टी ट्वेंटी मैच जो कि तीन अगस्त को शाम को आठ बजे से खेला जाएगा भारत के समय के अनुसार। बेसिकली कहना चाहिए कि रात से आठ बजे स्टार्ट होगा। ये उसी मैदान पर मैच खेला जाएगा ब्रायन लारा स्टेडियम त्रिनिदाद के मैदान पर, जहां पर आखिरी वनडे मैच, जहां पर इंडियन टीम ने तीन सौ इक्यावन रन बनाए थे पहले बैटिंग करते हुए और उसके बाद वन के आसपास के स्कोर पर ऑल आउट कर दिया था और दो सौ रनों के बड़े अंतर से उस मैच को जीता था। वनडे वाला मैच जो तीसरा ओडीआई हुआ था, उसी मैदान पर यह वाला मैच भी होता हुआ दिखाई पड़ने वाला है। तो पिच के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन हमारे पास यहाँ पर है, खास करके पिछले वाले ओडीआई के रिगार्डिंग कि किस तरीके की पिच देखने को मिली। बाकी ये तो टी ट्वेंटी मैच है तो थोड़ा बहुत डिफरेंस तो डेफिनेटली होगा। इसके अलावा इसी मैदान पर केवल एक इंटरनेशनल टी ट्वेंटी मैच इसके पहले खेला गया है, जो कि दोनों टीमों के बीच, इन्हीं दोनों टीमों के बीच हुआ था, India और वेस्ट इंडीज के बीच में दो हज़ार बाईस में, जिसमें कुछ ही ऐसे प्लेयर थे जो कि इस मैदान पर खेले थे India की तरफ से। और वेस्ट इंडीज की तरफ से भी अगर मैं बात करूं तो इंटरनेशनल टी ट्वेंटी ज्यादा मैचेस कोई खेला है नहीं इस मैदान पर। वही जो दो हज़ार बाईस में मैच हुआ था उसी के खिलाड़ी कुछ एक खिला, एक एक मैचेस यहाँ पर खेले हैं। लेकिन वेस्ट इंडीज की टीम चूंकि यहाँ पर सीपीएल भी खेलती है तो यहाँ पर जो इनका डोमेस्टिक सर्किट में मैचेस भी होते हैं उसके भी टी ट्वेंटी के हिसाब से जो वेन्यू स्टेट्स वो आपको मैं शेयर करूंगा, जो कि आपको और कहीं वीडियो में मिलेगा नहीं। बाकी जबकि India की तरफ से वही जो एकमात्र टी ट्वेंटी हुआ है उसका वेन्यू स्टेट आपको मिलेगा। और इन सभी चीजों के स्टेट्स के बेसिस पर यहाँ पर आपको डिटेल पिच रिपोर्ट समझाते हुए ये हम देखेंगे कि कौन से हमारे पास डिफरेंशियल ऑप्शंस हैं सभी सेक्शन से, चाहे विकेट कीपर की बात करें, चाहे बैटर्स की बात करें, चाहे ऑलराउंडर्स या बॉलर्स की, उनमें से जो हमारे पास डिफरेंशियल पिक्स होंगे उनको भी अपनी टीम में हम लेकर के चलेंगे, जिसके बेसिस पर अच्छी खासी विनिंग हम कर पाते हैं। और पूरा वीडियो यहाँ पर आप समझेंगे और ग्रैंड लीग की भी सजेशन आपको यहाँ पर मिलेगी। तो शुरू से अंत तक पूरा वीडियो देखिए। बाकी अपनी टेलीग्राम का चैनल को जाकर के ज्वाइन करके रखिए, यहीं पर Final Team आपको मिलेगी आज के इस मैच की। इसके अलावा मैच के सारे अपडेट्स, यानी कि टॉस के बाद जो भी अपडेट्स आते हैं, playing eleven, batting order, ground dimension, pitch report, जो भी पिक्चर के साथ आपको मेरे पास इंफॉर्मेशन अवेलेबल होती है वो आपको यहाँ पर दे देता हूँ। फाइनल स्मॉल लीग की टीम भी आपको यहाँ पर मिलती है। तो जाइए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या इसी वीडियो के कमेंट बॉक्स में जो पिन किया गया कमेंट है, दोनों में से किसी भी जगह पर आप जाएंगे, लिंक आपको मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम का चैनल का, उसको क्लिक करके टेलीग्राम के चैनल पर पहुंच करके नीचे के ज्वाइन बटन को देखिए और उसको क्लिक करिए, ज्वाइन करके तैयार रहिए। मैच का अपडेट टॉस होने के बाद आपको यहाँ पर सब कुछ मिल जाएगा। अब आगे बढ़ेंगे, बात करेंगे पिच की। और जैसा मैंने आपको बताया कि एकमात्र जो तीसरा ओडीआई मैच यहाँ पर इस सीरीज का खेला गया था, जब India की टीम यहाँ पर जो वेस्ट इंडीज के दौरे पर गई है, तो आखिरी वनडे मैच आपको पता है कि इंडियन टीम ने 350 का स्कोर खड़ा किया, 200 रन से उस मैच को जीत लिया। और उसके हिसाब से अगर आप देखें, या इसके पहले जो एक और टी ट्वेंटी मैच हो चुका है इस मैदान पर, या इसके पहले भी अगर हम बात करें, हालांकि उसके नंबर्स आपको यहाँ पर मैंने शेयर नहीं कर रखा, लेकिन सीपीएल के भी कई सारे मैचेस यहाँ पर खेले गए हैं, कैरेबियन प्रीमियर लीग टी के, उसको भी अगर मैं इंक्लूड करूं तो सब कुछ मिला करके आप कह सकते हैं कि अच्छी खासी बैटिंग ट्रैक है, जहां पर पहली इनिंग में बैटिंग करना तो इजी होगा, बाउंड्रीज भी थोड़ी सी छोटी कर दी जाएंगी। लेकिन जैसे जैसे ये मैच आगे बढ़ेगा, हालांकि टी ट्वेंटी मैच है, टोटल चालीस ओवर का गेम होगा, तो विकेट में कोई बहुत बड़ा फर्क नहीं आएगा। लेकिन सेकंड इनिंग के later half of the second inning यहां पर स्लोअर जो, स्लोअर वंस जो बॉलर करते हैं, बॉलर जो स्लोअर वन अपनी करते हैं, उस पर गेंद फंसेगी और यहां पर चेज करना कठिन हो जाएगा। तो कोई भी टीम टॉस जीत करके यहां पर पहले बैटिंग करना ही प्रेफर करेगी। बाकी एक ही टी ट्वेंटी मैच यहां पर खेला गया है इंटरनेशनल लेवल पर, जो कि आपको मैंने बताया भी, वो मैच यहां पर पहले बैटिंग करने वाली टीम जीती थी, जो कि थी इंडियन टीम, जिसमें पहले इनिंग में बने थे एक सौ नब्बे रन छह विकेट पर। बाकी वेस्ट इंडीज की टीम ने चेज करते हुए एक सौ बाईस रन बनाए थे आठ विकेट पर। और सबको पता है कि वेस्ट इंडीज की टीम स्पिन को कितना खराब खेलती है, और सेकंड इनिंग में वैसे भी अगर यहां पर इंडियन टीम के बॉलिंग का मौका मिला तो जो स्पिनर्स हैं इंडियन टीम के पास, जो पेसर्स हैं, वो डेफिनेटली इनको दिक्कत पेश करेंगे ही। और वही आंकड़ा निकल करके पिछले वाले मैच में जो यहाँ पर इस मैदान पर हुआ था इन दोनों टीमों के बीच मैच दो में वही निकल करके आया था, वही पिच रहेगी भी। और उस मैच में छह विकेट स्पिनर्स को मिले थे, तेज गेंदबाजों को आठ विकेटें मिली थी, पांच पहली इनिंग में, तीन सेकंड इनिंग में, स्पिनर्स के छह में से एक पहली इनिंग में, पांच सेकंड इनिंग में। और ये भी आपको बता दूं कि नंबर्स आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे सीपीएल के, लेकिन उसके भी सारे नंबर मैंने चेक किए, वो वहां पर भी पिच इसी तरीके से व्यवहार करती है कि पहले बैटिंग करना यहाँ पर प्रेफरेबल होता है किसी भी टीम के लिए। तो ये जो आपने पिच रिपोर्ट देखा, इसके हिसाब से हमारे पास कौन कौन से प्लेयर को टीम में आपको इनिंग के हिसाब से लेकर के चलेंगे। पहले तो प्लेइंग इलेवन हम देख लेंगे, लेकिन आंकड़े जब हम देखने लगेंगे सभी प्लेयर्स के, तो वहां पर आपको मैं इनिंग के हिसाब से मैंने डिस्ट्रीब्यूट करके सभी के आंकड़े मैंने आपको शेयर किए हैं। जैसे वेस्ट इंडीज की तरफ से हेड टू हेड में जो खेलती है इंडियन टीम के खिलाफ वेस्ट इंडीज की टीम, उनके जो प्लेयर्स के नंबर्स हैं इनिंग के हिसाब से किस नंबर में कितना अच्छा खेलते हैं, बाकी इंडियन टीम के प्लेयर्स के भी इनिंग के हिसाब से कितना बेहतर खेलते हैं, कितना खराब खेलते हैं, वो सारी चीजें आपको वीडियो में बताऊंगा। बाकी ये प्लेइंग इलेवन आप देख लीजिए, जिसमें ईशान किशन, शुभमन गिल, यशस्वी जायसवाल नंबर तीन पर, सूर्य कुमार यादव नंबर चार पर, तिलक वर्मा खेल सकते हैं, बाकी हार्दिक पांड्या है नंबर पांच या नंबर छह पर आएंगे, संजू सैमसन है, अक्षर पटेल है, मुकेश कुमार, अर्शदीप सिंह और चहल। अब वनडे में ज्यादातर देखा यही जाता है कि कुलदीप यादव को खिलाया जाता है, टी ट्वेंटीज में खिलाया जाता है चहल को। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि खेलेंगे भी, चार ओवर की बॉलिंग चहल भी करेंगे, चार ओवर की बॉलिंग अर्शदीप भी करेंगे, चार ही ओवर आपको मुकेश कुमार करते हुए दिखाई पड़ेंगे। हार्दिक पांड्या से भी दो से तीन ओवर की उम्मीद और दो से तीन ओवर की उम्मीद यहाँ पर अक्षर पटेल से भी आप कर सकते हैं। और जो बाकी ओवर अगर कोई बच गया तो डेफिनेटली अक्षर पटेल और हार्दिक पांड्या ही उसको पूरा करते हुए दिखाई पड़ेंगे। तो बेसिकली अगर आप देखें तो प्रॉपर पांच बॉलिंग ऑप्शन इस टीम के पास रह सकते हैं, जिसमें पार्ट टाइमर के रूप में तिलक वर्मा भी है जो कि थोड़ी बहुत ऑफ स्पिन बॉलिंग कर देते हैं और थोड़ी बहुत लेग स्पिन बॉलिंग यशस्वी जायसवाल भी कर देते हैं। तो और डेथ ओवर और अगर मैं बात करूं पावर प्ले की तो मुकेश कुमार और अर्शदीप ही बॉलिंग की शुरुआत करेंगे, कभी कभी हार्दिक पांड्या भी शुरुआत कर देते हैं पावर प्ले में, और डेथ ओवर भी अर्शदीप और हार्दिक पांड्या ही संभालते हुए दिखाई पड़ेंगे अगर यही बॉलिंग अटैक आज के इस मैच में चलती है। बाकी ऑप्शन जो है इनके पास बेंच पर उसको भी हम देखेंगे, लेकिन उसके पहले वेस्ट इंडीज का भी प्लेइंग इलेवन आप देख लीजिए। इसमें काइल मेयर्स, ब्रेंडन किंग आपको ओपन करते हुए दिखाई पड़ सकते हैं, जॉनसन चार्ल्स नंबर तीन पर, निकोलस पूरन नंबर चार पर जो कि अभी सेंचुरी लगा करके आ रहे हैं, आपको अगर याद हो एक सौ सैंतीस की शानदार पारी एमएलसी टी ट्वेंटी के फाइनल मैच में। बाकी Rovman Powell, Roston Chase, Romario Shepherd, Jason Holder, Akeal Hosein, Alzarri Joseph और ओबेद मकॉय। और इसमें भी अगर हम बात करें कि चार ओवर के कौन से बॉलर है, कौन से बॉलर पावर प्ले या डेथ में आएंगे बॉलिंग करने, तो डेफिनेटली यहाँ पर आपको अल्जारी जोसेफ भी दिखाई पड़ रहे होंगे जो कि आपको पूरे चार ओवर की बॉलिंग करके देंगे। चार ओवर की बॉलिंग ओबेद मकॉय भी करके दे सकते हैं, बाएं हाथ के तेज गेंदबाज है। चार ही ओवर आपको अकील हुसैन भी करके दे सकते हैं और बाकी के जो आठ ओवर बच जाएंगे वो डेफिनेटली उसमें से भी जहां तक मुझे उम्मीद है कि रोमारियो शेफर्ड भी आपको पूरे चार ओवर करके देंगे। तो बाकी के जो चार ओवर बचेंगे वो या तो जेसन होल्डर कर देंगे, अगर इनके और बाकी किसी के ओवर खराब गए तो रोस्टन चेज भी इनके पास एक ऑप्शन है जो कि बॉलिंग करके दे सकते हैं और थोड़ी बहुत एक दो ओवर की बॉलिंग पावर प्ले में काइल मेयर्स भी करके दे सकते हैं। बाकी डेथ ओवर की बात करें या पावर प्ले की भी अगर हम बात करें तो अल्जारी जोसेफ और ओबेद मैकॉय ही शुरुआत करते हुए दिखाई पड़ सकते हैं काइल मेयर्स के साथ, और डेथ भी यही तीनों आपको संभालते हुए दिखाई पड़ेंगे, अकील हुसैन, अल्जारी जोसेफ और ओबेद मैकॉय के रूप में। तो ये थी प्लेइंग इलेवन दोनों टीमों की। बाकी आपने ये समझ लिया और बाकी सबको पता है कि इंडियन टीम दोनों इनिंग में अच्छी बैटिंग कर सकती है, कोई भी बैटर हो। और जो वेस्ट इंडियन टीम है बेसिकली इनकी सेकंड इनिंग की बैटिंग डेफिनेटली इनको मुश्किल होगी स्पिनर्स के सामने। अब इसके बाद बेंच को भी अगर आप देख लें कौन कौन से बेंच पर प्लेयर है, स्क्वाड जो अनाउंस किया गया उसमें, तो वेस्ट इंडीज की टीम में जहां तक मुझे उम्मीद है कि हेटमायर को मौका नहीं मिल पाया, शायद वनडे सीरीज में अच्छी परफॉर्मेंस नहीं की इन्होंने। शाई होप भी टी टी में उतना मौका नहीं पाते हैं। बाकी ओसेन थॉमस और ओडिन स्मिथ ओडिन स्मिथ के चांसेस है कि प्लेइंग इलेवन में खेल जाए, अगर खेलते हैं तो एक अच्छे पिक होंगे। उसी तरह से India के पास है रवि बिश्नोई, कुलदीप यादव, अवेश खान और उमरान मलिक, जो कि बेंच पर बैठे हुए देखने को मिल सकते हैं, या हो सकता है कोई खेल भी जाए प्लेइंग इलेवन में। तो जो भी अपडेट होगा आपको मैं टेलीग्राम पर शेयर कर दूंगा। अब पिच रिपोर्ट और प्लेयर प्लेइंग इलेवन को पूरी तरह से समझ लेने के बाद, बॉलर्स के पूरे रोल को समझ लेने के बाद और बैटर्स किस इनिंग में कितने बेहतर होंगे उसको तो हम यहाँ पर आंकड़ों में भी समझेंगे। तो यहाँ पर हम आ चुके हैं यहाँ पर बेसिकली आंकड़ों के ही तरफ, जिसमें सबसे पहले इंडियन टीम की यहाँ पर हम देखेंगे किस तरीके का रिसेंट फॉर्म इन प्लेयर्स का है फिलहाल, किस तरीके के फॉर्म में है, जिसमें वनडे सीरीज के भी तीनों मैचेस इंक्लूडेड है, उसके स्कोर, और उसके बाद देखेंगे हेड टू हेड स्टैट्स, उसके बाद देखेंगे वेन्यू स्टैट्स, और सेम यही तीनों चीजें हम देखेंगे वेस्ट इंडीज की तरफ से भी, और प्लेयर बैटल भी आपको वीडियो के अंदर देखने को मिलेगा। जिसमें ईशान किशन की बात करें तो आपको पता है कि तीनों मैचेस में इन्होंने हाफ सेंचुरी लगाई थी, जो वनडे सीरीज थी उसके पहले भी पंद्रह और चौदह की दो पारी है। बाकी शुभमन गिल की बात करें तो इन्होंने लास्ट मैच में पचासी, उसके पहले वाले मैच में चौंतीस रन की पारी खेली थी। तो बेसिकली आप, आपको पता भी होगा कि वनडे सीरीज में गिल ने भी क्या परफॉर्मेंस की थी, ये तो खेले नहीं थे यशस्वी जायसवाल, लेकिन आपको पता है टेस्ट सीरीज में काफी कमाल की परफॉर्मेंस, एक सेंचुरी एक हाफ सेंचुरी की जबरदस्त परफॉर्मेंस इन्होंने दी थी। बाकी यहां से पहले यानी कि यहाँ पे इस दौरे से पहले जो इनकी आखिरी की कुछ इनिंग्स थी आईपीएल के अंदर, वो भी आपको पता है कितने कमाल के फॉर्म में थे, जिसके बेसिस पर इन्होंने इंडियन टीम में जगह पाई। और इनका पूरा करियर जो टी ट्वेंटी का है उसका अगर आप एवरेज देखें बैटिंग का, पहली इनिंग का और सेकंड इनिंग का, तो वो यहाँ पर मैंने शेयर कर दिया है। तीस का ही एवरेज इनका दोनों ही इनिंग्स में है, चाहे पहली इनिंग की बैटिंग हो चाहे सेकंड इनिंग की बैटिंग हो, इक्वली गुड खेलते हैं। लेकिन वहीं अगर आप शुभमन गिल का देखेंगे तो चेज बेहतर करते हैं पहली बैटिंग की अपेक्षा। उसके अलावा सूर्य कुमार यादव, आप सबको पता है कि टी ट्वेंटी में बिल्कुल अलग प्लेयर है और वनडे में बिल्कुल अलग प्लेयर है, जो कि अभी तक देखने को मिला। और टी ट्वेंटी के तो डेफिनेटली किंग टाइप प्लेयर आप इनको कह ही सकते हैं, जबरदस्त फॉर्म में आ ही जाते हैं हर तरह से। इसके बाद तिलक वर्मा, ये भी आईपीएल में आपको पता होगा कि काफी अच्छे फॉर्म में रहे थे। बाकी इनका आप करियर देखें टी ट्वेंटी का तो पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज है अड़तीस, सेकंड इनिंग का बैटिंग एवरेज है छत्तीस, तो कोई बहुत बड़ा डिफरेंस है नहीं। उसके साथ हार्दिक पांड्या, इन्होंने भी आखिरी वनडे मैच में शानदार बैटिंग की, बाकी बॉलिंग करते हुए कुछ खास विकेटें तो नहीं मिली, तीन मैच में एक ही विकेट ले पाए तीन ओडीआई के सीरीज में। उसके पहले का भी फॉर्म अगर आप देखें तो बॉलिंग फॉर्म थोड़ा सा इनका गड़बड़ है, एज ए बैटर काफी कामयाब रहे हैं। बाकी संजू सैमसन आखिरी वनडे मैच में इक्यावन की शानदार पारी खेली थी ताबड़तोड़, पहले छक्के से ही इन्होंने शुरुआत भी किया था, उसके पहले के भी फॉर्म यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाकी यहाँ पर अक्षर पटेल, इनका फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ चल जरूर रहा है आईपीएल के बाद से। इसके बाद यहाँ पर है Mukesh Kumar, last ODI match में तीन विकेट, पहले ओडीआई मैच में एक विकेट, बीच में एक विकेटलेस मैच भी है, बाकी इधर का भी आप देख सकते हैं। उसी तरह से अर्शदीप सिंह टी ट्वेंटी के चैंपियन बॉलर हैं ही, डेथ ओवर स्पेशलिस्ट युजवेंद्र चहल के भी नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं। आखिरी आखिरी चार पांच मैचेस में आईपीएल में उन्होंने दो बार चार चार विकेट, एक बार एक विकेट और दो बार विकेटलेस रहे हैं। इसके बाद कुलदीप यादव वनडे सीरीज में शानदार परफॉर्मेंस करते हुए तीन मैच में सात विकेट उन्होंने लिया ही था। उसके बाद रवि बिश्नोई है, इन्होंने एकमात्र जो वनडे मैच खेला हुआ है वेस्ट इंडीज के खिलाफ, उसमें इनको दो विकेट मिला, आगे हम हेड टू हेड में देखेंगे भी। बाकी यहाँ पर आप देखें तो आखिरी पांच मैच में चार विकेट है और अवेश खान और उमरान मलिक के भी नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं, विशेष करके उमरान मलिक आखिरी छह मैचेस में विकेटलेस हैं। तो ये चीज आपको रिसेंट फॉर्म में देखने से पता चल रही है कि कौन सा प्लेयर कितने अच्छे फॉर्म में है। और कुछ प्लेयर के यहाँ पर आपको मैंने विशेष तौर पर करियर के बैटिंग एवरेजेस इनिंग के हिसाब से आपको मैंने शेयर कर दिया, जिससे आपको पता चल पाए, आइडिया मिल पाए कि किस इनिंग के लिए किसको प्रेफर करना है।
अब यहाँ पर आप देखेंगे हेड टू हेड स्टैट्स, जिसमें इंडियन टीम की तरफ से हेड टू हेड में ईशान किशन ने अभी तक वेस्ट इंडीज के खिलाफ चार मैच में बयासी रन बनाए हैं, जबकि सात मैच में दो सौ बयालीस रन का सब जबरदस्त नंबर है सूर्य कुमार यादव के, चालीस का बैटिंग एवरेज है। इसके अलावा हार्दिक पांड्या के चार मैच में चौसठ रन है, दो विकेट हैं पांच मैच में बेसिकली। बाकी संजू सैमसन के दो मैच में पैंतालीस रन है, एक बार not out रहे तो पैंतालीस का ही एवरेज है। बाकी अक्षर पटेल के नंबर्स भी काफी अच्छे हैं, दो मैच में उनतीस रन पांच विकेट हैं, अपनी आम बॉलों से काफी फंसाते हैं। बाकी अर्शदीप सिंह के पांच मैच में सात विकेट हैं, पांच मैच में छह विकेट आपको दिखाई पड़ेंगे युजवेंद्र चहल की। कुलदीप के नंबर्स तो आपको हमेशा अच्छे देखने को मिलेंगे इस टीम के खिलाफ, पांच मैच में ग्यारह विकेट, छह मैच में ग्यारह विकेट है रवि बिश्नोई के। और अवेश खान ने पांच मैच में तीन विकेट लिया है और करियर का है स्टैट उमरान मलिक का पैंतालीस मैच में सत्तावन विकेटों का टी ट्वेंटी में, जो कि ये वेस्ट इंडीज के खिलाफ अभी तक पहला वनडे मैच, पहला टी ट्वेंटी मैच खेलेंगे। तो ये भी ध्यान में रखने कि हेड टू हेड के कितने बेहतर है, कितने खराब स्टैट्स यहाँ पर प्लेयर्स के हैं। आगे बढ़ते हुए वेन्यू की बात कर लें तो इसी मैदान पर जो आपको मैंने बताया दो हज़ार बाईस में दोनों टीमों के बीच मैच हुआ था, तो उसी की परफॉर्मेंस है। बेसिकली उस मैच में सूर्य कुमार यादव खेले थे, चौबीस रन इन्होंने बनाया था, एक रन बनाया था, विकेट नहीं मिला था उस मैच में हार्दिक पांड्या को, दो विकेट लिए थे अर्शदीप सिंह ने उस मैच में, दो ही विकेट लिया था रवि बिश्नोई ने। तो इतना ही आपको वेन्यू स्टैट्स यहाँ पर इंडियन टीम की तरफ से आपको देखने को मिलेगा। अब आगे बढ़ेंगे, वेस्ट इंडियन टीम की भी बात कर लेते हैं, तो इनका भी फॉर्म आप देख सकते हैं। बाकी वनडे सीरीज की जो आखिरी तीन मैचेस थे उसके भी नंबर्स इसमें इंक्लूडेड है, जो जो प्लेयर उसमें खेला था। लेकिन उसमें विशेष तौर पर जैसे काइल मेयर्स तो खेल ही रहे थे, कुछ खास कमाल कर नहीं पाए, ना तो बॉलिंग से ना तो बैटिंग से। एक छत्तीस की अच्छी पारी जरूर आई थी, बाकी कुछ खास कमाल इनसे हुआ नहीं। इसके अलावा ब्रेंडन किंग भी कुछ खास कमाल नहीं कर पाए, हालांकि अच्छे टच में दिखाई पड़े थे लगातार, लेकिन विकेट लगातार गंवा रहे थे। बाकी जॉनसन चार्ल्स ने अपने आखिरी चार, चार पांच इनिंग में एक उनतालीस और एक चौवन की पारी खेली है। इसके अलावा अगर आप देखें निकोलस पूरन, आपको मैं बता चुका हूं कि आखिरी मैच में एक सौ सैंतीस नाबाद की पारी खेल करके आ रहे हैं major league T twenty cricket, जहां पर इन्होंने अपनी टीम को जितवाया। हालांकि उसके पहले भी इनका जबरदस्त फॉर्म रहा था, अड़सठ और बासठ की दो और जबरदस्त पारियां रही थी। बाकी रोमन पावेल, इनका फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ है पिछले चार मैच में, हालांकि फिफ्थ लास्ट मैच में एक सौ पांच रन की पारी है। बाकी Roston Chase as a bowler पिछले दो मैच में विकेट लेस है, बाकी उसके पहले के मैचेस में तीन विकेट, एक विकेट, चौवालीस चौवालीस रन और कोई विकेट नहीं। आज के मैच में काफी इंपॉर्टेंट होंगे सेकंड इनिंग की बॉलिंग में, और खास करके ये देखते हुए कि इंडियन टीम के जो बैटर्स है रिसेंट टाइम में ऑफ स्पिन, और वो भी ऐसी ऑफ स्पिन जिसका हाई आर्म एक्शन होता है, ऊपर से नीचे गेंद आती है, अच्छी टर्न होती है, उसको उतना अच्छा नहीं खेल पाते। तो रोस्टन चेज एक बहुत ही अच्छे डिफरेंशियल पिक आज के इस मैच में होने वाले, जिनको आपको टीम में लेकर के जाना ही है। बाकी Romario shepherd one day series में इन्होंने टोटल तीन मैचेस में पांच विकेट चटकाए थे, उसके पहले के दो मैच में विकेट लेसे। इसके बाद यहाँ पर आप देखिए जेसन होल्डर का, तो टी ट्वेंटी में विशेष करके परफॉर्मेंस जिनकी काफी ठीक रही है, हालांकि वनडे सीरीज में कुछ खास कमाल नहीं कर पाए थे। बाकी अकील हुसैन, इनका आप देख सकते हैं आखिरी पांच मैच में छह विकेट हैं, ये भी अभी एमएलसी में ही खेल करके आ रहे हैं। बाकी अल्जारी जोसेफ, इन्होंने वनडे सीरीज में भी तीन मैच में तीन विकेट चटकाए थे, उसके पहले के दो मैच में चार विकेट हैं। इसके बाद ओबेद मैकॉय का अगर आप देखें तो आखिरी पांच मैच में केवल दो विकेट है, तो थोड़ा सा फॉर्म खराब है। लेकिन सेकंड इनिंग की अगर मैं बात करूं, अगर बॉलिंग होती है तो ओबेद मैकॉय वहां पर और भी अच्छे हो जाते हैं, खास करके अगर गेंद को थोड़े बहुत स्विंग मिल जाए। बाकी शाई होप टी ट्वेंटी में हालांकि रिसेंट फॉर्म आप देख रहे हैं जिसमें दो पारियां तो आप देखेंगे वनडे सीरीज की। बाकी सिमरन हेटमायर, इनका भी फॉर्म थोड़ा सा गड़बड़ी चल रहा है। बाकी ओडिन स्मिथ के नंबर अगर आप देखें तो टी ट्वेंटी में काफी अच्छे हैं, रिसेंट फॉर्म के बेसिस पर अगर आप देखें तो काफी सारे विकेटें भी चटकाई है, रन भी मौके मिलने पर बनाए हैं। और उसी तरह से ओसेन थॉमस के नंबर भी यहाँ पर आप देख सकते हैं, और ये भी सेकंड इनिंग के काफी अच्छे बॉलर माने जाते हैं जब भी ये खेलते हैं, बॉलिंग करते हैं। तो रिसेंट फॉर्म ये यहाँ पर आपने देख लिया वेस्ट इंडीज की तरफ से। बाकी हेड टू हेड और वेन्यू स्टैट्स को भी अगर हम देखना स्टार्ट करें तो हेड टू हेड में अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको मैंने कुछ और चीजें भी एक्स्ट्रा शेयर कर रखी है कि जब वेस्ट इंडियन प्लेयर खेलते हैं इंडियन टीम के खिलाफ तो किस तरीके से इनिंग के हिसाब से खेलते हैं उसको भी हम देख लें। तो आपको पता है कि सेकंड इनिंग में स्पिनर यहाँ पर डोमिनेट करेंगे तो वेस्ट इंडियन बल्लेबाजों को दिक्कत होती है। उसको अगर आप देखें तो काइल मेयर्स सात मैच में एक सौ छप्पन रन इन्होंने बना है India के खिलाफ, बाईस का बैटिंग एवरेज है, पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज है चौवन और सेकंड इनिंग का दस। तो आप देख सकते हैं कितना बड़ा डिफरेंस है। पहली इनिंग के लिए एक अच्छे पिक होंगे एज ए बैटर। इसके बाद ब्रेंडन किंग ऐसे प्लेयर रहे हैं जो कि India के खिलाफ चेज अच्छा करते हैं, सत्ताईस के एवरेज से, पहली इनिंग का बैटिंग एवरेज है केवल अट्ठारह, टोटल आठ मैच में एक सौ तिरसठ रन है। इसके बाद जॉनसन चार्ल्स की बात करें तो इनका नंबर जबरदस्त है India के खिलाफ, पहली इनिंग में भी दूसरे इनिंग में भी बैटिंग एवरेज काफी अच्छा है। इसके अलावा निकोलस पूरन का ओवरऑल बत्तीस का एवरेज है, पहली इनिंग का तिरालीस, सेकंड इनिंग का सत्ताईस। इसके बाद यहाँ पर आप रोवमैन पॉवेल, ये भी चेज अच्छा करते हैं India के खिलाफ, तैंतीस के एवरेज से, सोलह के एवरेज है पहली इनिंग में, ओवरऑल एवरेज है छब्बीस का, तेरह मैच में दो सौ चौंसठ रन है। जबकि रोस्टन चेज, इन्होंने जो टोटल तीन मैच में छह विकेट चटकाई है, छह के छह विकेटें इनकी आई है पहली इनिंग की बॉलिंग में। सेकंड इनिंग में कभी इन्होंने विकेट नहीं चटकाया है, एक ही मैच खेला सेकंड इनिंग में, वहां पर इनको विकेट नहीं मिला था India के खिलाफ। इसके बाद रोमारियो शेफर्ड दोनों इनिंग के अच्छे बॉलर हैं, तीन मैच में दो विकेट हैं, दस मैच में सात विकेट है, अड़तालीस रन है जेसन होल्डर के, ये भी दोनों इनिंग के लिए अच्छे बॉलर साबित हो सकते हैं। बाकी अकील हुसैन की बात करें तो छह मैच में जो चार विकेट उन्होंने चटकाई है, इसमें बेहतर परफॉर्मेंस इनकी आई है बॉलिंग में India के खिलाफ सेकंड इनिंग में, ये चीज ध्यान में रखिएगा। बाकी अल्जारी जोसेफ चार मैच में पांच विकेट हैं, दोनों इनिंग के लिए काफी अच्छे बॉलर हैं, पांच मैच में नौ विकेट आपको दिखाई पड़ेंगे ओबेद मैकॉय की, और पहली इनिंग में विशेष करके पहली इनिंग की बॉलिंग है तो बेस्ट ऑप्शन है। बाकी Shai Hope, Shimron Hetmyer, Odean Smith और ओशेन थॉमस के भी नंबर्स आप इस तरीके से यहाँ पर आप देख सकते हैं, जिसमें यहाँ पर सिमरन हेटमायर भी एक ऐसे ऑप्शन रहे हैं India के खिलाफ जो कि चेज अच्छा करते हैं। तो यहाँ पर आपको ये चीज ध्यान में रखने की कौन कौन से बैटर है जो पहली इनिंग में बेहतर खेलते हैं, सेकंड इनिंग में बेहतर खेलते हैं। या बॉलर की बात करें तो उसको आपको ध्यान में रख करके अपनी टीम में उनको अपनी टीम में इंक्लूड करेंगे तो आप डेफिनेटली काफी अच्छी विनिंग यहाँ पर कर सकते हैं, ग्रैंड लीग में भी, स्मॉल लीग में भी। अब वेन्यू स्टैट्स को भी अगर हम देख लें तो इसमें डोमेस्टिक सर्किट के भी नंबर्स यहाँ पर इंक्लूडेड है, तो जो कि आपको और कहीं शायद ना मिल पाए तो वो यहाँ पर आप जरूर देख करके रखिए। काइल मेयर्स के नंबर उतने अच्छे नहीं है इस मैदान पर, सात मैच में केवल पंचानवे रन है, लेकिन ब्रेंडन किंग का भी बैटिंग एवरेज केवल उन्नीस का है। इसके बाद अगर आप देखें जॉनसन चार्ल्स का तो इनके नंबर्स अच्छे हैं, हेड टू हेड में भी आपने देखा काफी कमाल के नंबर है भारत के खिलाफ, दस मैच में दो सौ नब्बे रन इस मैदान पर भी है। बाकी निकोलस पूरन के भी नंबर थोड़े से कमजोर है, बाकी रोवमैन पॉवेल के भी नंबर केवल तेरह का बैटिंग एवरेज है, लेकिन रोस्टन चेज के numbers batter as a batter और एज ए बॉलर दोनों कमाल के हैं, दस मैच पर दो सौ सात रन और ग्यारह विकेटें, इस वजह से काफी अच्छे पिक आज के इस मैच में हो जाते हैं। बाकी रोमारियो शेफर्ड नौ मैच में सात विकेटें हैं, जेसन होल्डर दस मैच में सात, सात विकेटें और दो सौ तेरह रन भी हैं। बाकी अकील हुसैन नौ मैच में दस विकेट और ये यहाँ पर इस मैदान पर इनके जो टोटल दस विकेटें आई हैं उसमें पहली इनिंग में विकेटें इन्होंने ज्यादा चटकाई हैं। बाकी अल्जारी जोसेफ सात मैच में छह विकेट, छह मैच में चार विकेट है। ओबेद मैकॉय का शाई होप के भी नंबर आप देख सकते हैं, छह मैच में चौरानवे रन। बाकी सिमरन हेटमायर बारह मैच में दो सौ पचासी रन, ओडेन स्मिथ तीन मैच में दो विकेट सोलह रन और ओशेन थॉमस के तीन मैच में केवल एक विकेट है। तो यहाँ पर स्टैट्स के बेसिस पर जो एनालिसिस आपको मैंने प्रोवाइड करवानी थी वो आपको मैं दे चुका हूँ। इनिंग के हिसाब से जो एनालिसिस देनी थी वो आपको मैं दे चुका हूँ, प्लेइंग इलेवन बता चुका हूँ, पिच रिपोर्ट भी आपको बता चुका हूँ। लेकिन एक चीज जो बचती है वो भी काफी इंपॉर्टेंट है, वह है प्लेयर बैटल, जिसमें Indian batter versus West Indian bowler और West Indian batter versus Indian bowler की यहाँ पर हम बात करेंगे, जिसमें सबसे पहले हम देख रहे हैं इंडियन बैटर्स को, जिसमें यशस्वी जायसवाल रोमारियो शेफर्ड के खिलाफ तीन गेंद पर एक रन बनाकर के एक बार, शुभमन गिल की बात करें तो काइल मेयर्स के सैंतीस गेंद पर छब्बीस रन बनाकर के एक बार आउट हो चुके हैं। तो इन दोनों को डेफिनेटली इन दोनों से दिक्कत हो सकती है। बाकी इधर है ईशान किशन, जो अकील हुसैन, अल्जारी जोसेफ, इसके अलावा रोस्टन चेज और रो-, रोमारियो शेफर्ड। और खास करके अगर मैं बात करूं इसमें एक मेंशन करूं नाम तो वो होंगे रोस्टन चेज, जो कि डेफिनेटली आज के इस मैच पर काफी बड़े नाम हो सकते हैं, जो कि India के खिलाफ अच्छी बॉलिंग कर भी सकते हैं और करते भी रहे हैं। और इन्होंने अट्ठाईस के पर उन्नीस रन देकर के दो बार ईशान किशन को आउट कर रखा। बाकी ईशान किशन के नंबर बाकी बॉलर्स के खिलाफ देखेंगे तो काफी अच्छे हैं। तिलक वर्मा भी जेसन होल्डर पर दो बार आउट हो चुके हैं, लेकिन इनके खिलाफ रोस्टन चेज भी एक अच्छे नाम होंगे, जो कि चूंकि एक बाएं हाथ के वैसे भी बल्लेबाज है, तो रोस्टन चेज इस तरीके के बैटर्स के खिलाफ अच्छे लीथल ऑप्शन हमेशा ही रहे हैं। इसके अलावा सूर्य कुमार यादव, इनका अगर आप देखें तो काइल मेयर्स के खिलाफ नंबर खराब है, लेकिन जेसन होल्डर को काफी पीटा, अकील हुसैन पर भी काफी सारे रन बनाए, अल्जारी जोसेफ के तो उन्हें जम के पीटा, अड़सठ गेंद पर एक सौ अठारह रन बनाकर के केवल एक बार आउट हुए हैं। इवन बाकी सभी बॉलर के खिलाफ इसमें रोस्टन चेज के खिलाफ भी नंबर इनका खराब है, छह गेंद पर चार रन बना करके एक बार आउट, रोमारियो शेफर्ड के अट्ठाईस गेंद पर बयालीस रन बना करके दो बार। तो रोस्टन चेज और रोमारियो शेफर्ड दो एक बड़े नाम के रूप में शामिल होते हैं। बाकी काइल मेयर्स अपनी बैटिंग से भी एक लीथल ऑप्शन हो जाते हैं। बाकी संजू सैमसन के यहाँ पर आप देख सकते हैं रोमारियो शेफर्ड ने इनको भी दो बार आउट कर रखा है काफी सस्ते में, लेकिन होल्डर ने भी इनको आउट करा है पचपन गेंद पर रन दे करके चार बार, और ओडिन स्मिथ ने तो पहली ही गेंद पर। और हार्दिक पांड्या का भी यहाँ पर आप देख सकते हैं होल्डर और अल्जारी जोसेफ ने चार और दो बार केवल चौंतीस और तिरालीस रन देकर के आउट किया है। इसके बाद आते हैं वेस्ट इंडियन बैटर्स, जिनका यहाँ पर आप नंबर देख सकते हैं। तो वेस्ट इंडियन बैटर्स की अगर हम बात करें तो काइल मेयर्स का देखें तो हार्दिक पांड्या पर पचास रन बनाकर के दो बार, उनतालीस रन बनाकर के दो बार अक्षर पटेल पर, चहल पर चौवालीस रन बनाकर के दो बार और अर्शदीप पर बयालीस रन बनाकर के एक बार। और सभी जानते हैं कि काइल मेयर्स जो स्पिन को उतना अच्छा नहीं खेलता और लेफ्ट आर्म ऑफ स्पिन अगर इनके सामने आ जाए तब तो इनकी बोलती भी बंद हो जाती है, जिसमें से अक्षर पटेल एक बड़ा नाम इनके खिलाफ हो सकते हैं। इसके बाद ब्रेंडन किंग है, ये भी हार्दिक पांड्या के खिलाफ आउट हो चुके हैं इक्कीस गेंद पर सत्रह रन बनाकर के, लेकिन यहाँ पर आपको अक्षर पटेल के नंबर उतने अच्छे नहीं देखने को मिलेंगे, चौंतीस रन देकर के एक बार। चहल यहाँ पर डोमिनेट करते हैं, पच्चीस रन देकर के दो बार, तेरह रन देकर के दो बार आउट किया अवेश खान ने भी, और बिश्नोई ने भी इनको, अ, अब दो गेंद तीन गेंद पर बिना कोई रन दिए एक बार आउट किया। तो अक्षर को छोड़ दें तो बाकी सभी के खिलाफ इनके नंबर्स खराब हैं। इसके अलावा सिमरन हेटमायर के भी नंबर आप देख सकते हैं, वैसे तो ओवरऑल नंबर आपको काफी ठीक देखने को मिलेंगे। बिश्नोई पर सत्ताईस गेंद पर बाईस रन बनाकर के दो बार आउट जरूर हो चुके हैं और लेग स्पिन पर इनको दिक्कत होती भी है, ये सभी जानते हैं। तो कोई भी तरीके के स्पिन हो, खास करके लेग स्पिन, तो उन पर इनको दिक्कत होती है, लेकिन बाकी नंबर अगर आप देखें तो ओवरऑल काफी ठीक ठाक आपके हैं। बाकी बिश्नोई के खिलाफ नंबर थोड़े से खराब है। बाकी यहाँ पर निकोलस पूरन का भी आप देख सकते हैं, जिसमें अगर आप देखें तो यहाँ पर सभी के खिलाफ इनके नंबर ओवरऑल काफी ठीक है, कुलदीप यादव पर थोड़े से खराब है। आगे बढ़ते हुए बाकी के बैटर्स की भी देख लें तो सिमरन हेटमायर आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। बाकी यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा शाई होप का, यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेगा रोमन पावेल का बेसिकली। तो इनके भी नंबर्स यहाँ पर आप चाहे तो देख सकते हो। और इन्हीं सभी नंबर्स के बेसिस पर जो हमारी टीम फिलहाल स्मॉल लीग की बन पा रही है वो आपके सामने है, जिसमें दो विकेट कीपर, तीन बैटर, तीन ऑलराउंडर और तीन बॉलर्स हैं। चेंजेस डेफिनेटली एक्सपेक्टेड है, क्योंकि इनिंग के हिसाब से हमको देखना पड़ेगा कि कौन सी टीम किस इनिंग में बॉलिंग करेगी, वो काफी हद तक यहाँ पर मायने रखेगा टीम बनाने में। तो ये टीम बना के फिलहाल सेव रखिए। वाइस बाकी Final Team टेलीग्राम पर मिलेगी, टेलीग्राम का चैनल का लिंक आपको मिले इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में मिलेगा, तो जाइए जल्दी से ज्वाइन करिए लिंक की मदद से। और पूरे वीडियो को शुरू से अंत तक देख करके लाइक कर दीजिए वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, और भी बेहतरीन तरीके से आगे जितना ज्यादा आप लोग मोटिवेट करेंगे अच्छी वीडियो आती रहेंगे। फिलहाल चलते हैं, नमस्कार।